Peripheral neuropathy यानी कि नसों की बीमारी, ये क्या है, इसके कॉमन Symptoms या लक्षण क्या है, कारण क्या है और इसके लिए क्या किया जाए। तो इस वीडियो में हम इन कुछ चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे। मैं हूं Dr.Manvir Bhatia, a senior neurologist from Delhi. तो नस को पहले समझना चाहिए कि जैसे एक इलेक्ट्रिक वायर होती है, इसके अंदर काफी छोटी पतली पतली भी और वायर्स होती हैं या फाइबर्स कहते हैं। तो कुछ sensation कैरी करते हैं, कुछ मोटर पावर कैरी करते हैं और कुछ हमारे लिए अलग स्वेटिंग वगैरह के फाइबर्स होते हैं। तो जो बीमारी अलग-अलग फाइबर्स को अफेक्ट कर सकती है, इसके लिए अलग-अलग सिम्टम या लक्षण आ सकते हैं। तो कुछ लक्षण पहले स्टार्ट करते हैं जो sensation के लिए होते हैं। तो ये कुछ हो सकते हैं जैसे कि सुनपन, चींटियां चलना, जलन होना, सुइयां चुभना या कुछ भी चीज एहसास करते कुछ ज्यादा महसूस करना। ये शरीर के किसी पार्ट में भी आ सकते हैं, हाथों में आ सकते हैं, पैरों में आ सकते हैं, बॉडी थाइज में आ सकते हैं, चेस्ट, अब्डोमेन, बैक, चेहरा। तो ये जरूर है कि आप नोट करें कि कहाँ पे आए और किस प्रोग्रेशन में आए, मतलब कि पहले हाथ में आए तो फिर पैर में आए या कैसे हुआ। तो ये है सेंसरी Symptoms बोलते हैं। दूसरे बोलते हैं मोटर, मतलब कि कमजोरी। तो अगर पैरों में होगा तो चप्पल पहनने में दिक्कत, चप्पल पैरों से निकल जाना, पता नहीं चलना, चप्पल की ग्रिपिंग का मुश्किल, कुर्सी से खड़े होना मुश्किल, जमीन से खड़े होना मुश्किल, सीढ़ियां चढ़ना, सीढ़ियां उतरना, बैलेंस प्रॉब्लम, ये सारी लेग्स की कमजोरी से आ सकता है। हाथों में सिमिलरली कुछ फाइन टास्क करना, कंघी करना, बटन बंद करना, अपना ब्रश करना, ऊपर से कुछ सामान उठाना, कपड़े पहनना, ये हाथों की कमजोरी की वजह से आ सकता है। चेहरे में भी आ सकता है, बोलने में दिक्कत, खाना निगलने में दिक्कत और हद तक सांस वगैरह लेने में दिक्कत। तो ये सब Symptoms हो सकते हैं, किसी को पहले होंगे कुछ, किसी को बाद में, या ऑर्डर चेंज हो जाएगा। तो कॉमन कारण क्या है? सबसे कॉमनेस्ट कारण है एक्चुअली डायबिटीज। तो डायबिटीज जिनको है, चाहे पता है चाहे छुपी है, कुछ समय के बाद नसों को जरूर असर करती है, स्पेशली अगर डायबिटीज का कंट्रोल ठीक ना हो। Second is some nutritional problems, vitamin deficiencies. ये नसों को ठीक रहने के लिए विटामिन्स की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो उसकी कमी के वजह से नसों की लाइनिंग या नसों का अंदर के फाइबर में डैमेज हो सकता है। थर्ड इज टॉक्सिक। तो कुछ भी हैवी मेटल्स हो सकते हैं, alcohol is also a toxic, तो these are toxins which can, जो nerves को डैमेज कर सकता है। फिर हमारे पास कुछ और कारण हैं, जैसे कि सिस्टमिक कारण, मतलब अंदर कुछ और बीमारी, कोई इम्यून मैकेनिज्म जो नसों को डैमेज कर रहा है। फिर एक है हेरेडिटरी, मतलब कि फैमिलीज में चल रहा है, किसी ना किसी को फैमिली में ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो काफ़ी कुछ मेहनत करने के बाद हम नसों का कारण या नसों की इन्वॉल्वमेंट का कारण जरूर ढूंढ सकते हैं। तो ये कैसे पता चलता है? एक तो पहले डॉक्टर ही देखेंगे, उसके बाद एक नसों की स्पेशल जांच होती है जिसको हम नर्व कंडक्शन स्टडीज बोलते हैं। ये हाथों की नसें, पैरों की नसें, चेहरों का नसों भी जांच हो सकती हैं ताकि पता चले कि कौन सी नसें में प्रॉब्लम है और कितनी डिग्री तक प्रॉब्लम है। इसके बाद हो सकता है कि कुछ ब्लड टेस्ट की जरूरत पड़ेगी, कुछ एक्सरेज वगैरह की जरूरत पड़ेगी, ताकि हम ये नतीजे पे पहुंच पाए कि कारण क्या है। लास्ट पार्ट इज ट्रीटमेंट। तो क्या किया जाए? ट्रीटमेंट दो तरीके से होता है। एक और सबसे जरूरी है कि हम कारण ढूंढें। जब हम कारण ढूंढ लेंगे, उसका इलाज करेंगे तो नसें ठीक रहेंगी। सेकंड इज सिम्टम कंट्रोल। जैसे किसी को जलन है, बहुत दर्द है, कमजोरी है, उसके लिए कुछ मेडिसिन्स दें, कुछ एक्सरसाइज बताई जाए ताकि इंसान की हेल्थ और nerves ठीक रहें। I do hope this has been helpful. अगर कुछ और जानकारी चाहिए हो तो ज़रूर आप हमारा चैनल देख सकते हैं, वेबसाइट पे कुछ इन्फॉर्मेशन और आपको मिल सकती है। Thank you.